पार्ट थ्री अपूद प्रोडक्शन हम देखते हैं अभी तक के ट्रेइनिंग में किसी को कोई कन्फूशन है जी अनी कन्फूशन है ओके सबसे फर्स्ट अगर हम प्रोडक्शन में बात करें तो कोई भी मटीरियल अगर हमने रिसीव किया तो क्या होगा वह चार तरकी क्या थेग्री हो सकती है सबसे पहला पारीशेबल होगा पारीशेबल मतलब जो जल्दी से खराब हो जाते हैं एक या दो या तीन दिन मैक्जिम चलते हैं जैसे कि वेजिटेबल्स फ्रूट्स एग यह सब क्या होगा जल्दी खराब हो चारेंगे आप इसको महीने भर के लिए स्टोर नहीं कर सकते है ना दूसरा होते है कुछ रेडी तूइट प्रड़क्ट जैसे बिस्केट कुकीज और इसको आपको चिप्स यह सब क्या करना होता है हमें बस रेडी तूइट रहता है आदर वी हाफ फ्रोजन मैटेरियल फ्रोजन मतलब क्या सीफूड आता है कभी-कभी फ्रोजन आइस ते सारे ज़िए फ्रोजन आइटम एंड ड्रायों मतलब क्या आटागे होँ स्पाइस्स यह सब क्या अब अब जब आप खरीद रहे हो तो आपको क्या के ध्यान रखना होगा सबसे पहले आपको यह इंशौर करना होगा कि आप जो भी माल खरीद रहे हो साफ हो FSAC IE number होना चाहिए उस product के उपर temperature जो भी food का temperature है अगर कुछ low risk product आ रहे हैं आपके आँचे से कि दूद, मक्खन, बटर तो मैं ये sure करना चाहिए कि उसका जो temperature है वो सही हो less than 5 degree centigrade पे ही हम उसको receive करें अगर egg ले रहे हैं तो preferably आप egg red egg लेजिए पास्चिराइज milk products लेजिए और meat अगर आपको कहीं से लेना है तो inspected source से ही लेना है मतला authorized source से ही लेना चाहिए अगर कोई भी आपका cane है जिसमें कुछ dent लग जया है या फिर उप spillage हो रहा है उसमें या पफिंग हो गई है तो आपको यूस नहीं लेना है नहीं करना है और इसको रिटर्न कर देना है हमेशा कोई भी food product लेने लेने के समय आपको उसके expiry या best before date जरूर चेक कर लेनी चाहिए frozen food में आप चेक कर लेकिए इसको thawing कैसे करना है अगर कोई भी तरह का packet लिया आपने इसमें थोड़ा सा spoilage दिख रहा है आपको insect या dirt दिख रही है तो वह preferably आपको अच्छे से inspection कर लेना है और तब ही लेना है otherwise इसको return कर देना चाहिए आप कोई भी meat products लेते हैं तो इस time उसका color, odor, skin का texture वह सब जरूर चेक करें होगा storage capacity के according ही आपको उसको लेना है ऐसा नहीं करना है कि हमने storage नहीं था तो बहुत जादा लेगी और बाद में वह food waste हो जाए देखिए आपने कोई भी food product लिया तो आप एक ही नजर में कुछी जो को तो चैक करी सकते हैं जैसे कि आपका ये food product है एक packet है तो इस packet में आप क्या कर सकते हो उसका FSAC license number चेक कर सकते हो manufacturing date चेक कर सकते हो bench before check कर सकते हो साथ में FSAC license number जो है आप बस check करने कि वो है या नहीं है manufacturing date चेक करेंगे तो क्या होगा हमें पता चल जाएगा कि इस product को और expiry date पी साथ में चेक करना है आपको ताकि आप ये निकाल सको कि इस product को आपको कितने कितने देर में यूज कर लेना है कितार आप इसको store कर सकते हैं क्या दियान रखना होगा कैसे चेक करोंगे आप उसको उसमें कोई smell तो नहीं आ रही है उसका body में कई चोट के निशान तो नहीं कोई injury का निशान तो नहीं है आप उसको प्रेस करके देखेंगे उसको प्रेस करने से कहीं कुछ पानी जैसा off order का कोई liquid तो नहीं निकल रहा है ठीक है फिश में especially हम आइस चेक करते है उसकी आइस कैसे होनी चाहिए आइस कैसे होनी चाहिए फिश की जब हम receive करेंगे तो crystal होनी चाहिए यहाना clear होनी चाहिए और उसमें slimy नहीं होना चाहिए वह गिल्स कैसे होनी चाहिए फ्रेश होनी चाहिए फिंकिश कलर के रहेंगे अगर फ्रेश रहेगा तो वह ठीक है तो ऐसे हम फिश को चेक कर सकते हैं चिकन में भी हमें यही सब चेक करना है color उसका weight wounds तो नहीं कोई injury के marks तो नहीं उसको प्रेस करके देखेंगे उसका order check करेंगे और meat में भी यही चेक क अगर हम अलग-अलग color की ट्रेश यूज करते हैं एग रखने के लिए तो इसका क्या फायदा हो सकता है इसका क्या फायदा होगा इससे आप फीफो मेंटेंट करने में आसानी होगी जैसे कि first कौन सा रखा है फिर second कौन सा रखा है फिर third कौन सा रखा मंडे का एक color Tuesday का एक color इसे आप अलग-अलग colors यूज करेंगे तो आपको फीफो मेंटेंट करने में बहुत आसान रहेगा इस्ट्रॉबरीज चेक कर लेना चाहिए लेते समय फ्रेश है कि नहीं कुछ खराब तो नहीं है और जब आपने ले लिया तो उसको प्रॉपरली clean carrots में आपको इस्टोर करने है बताई अभी तक आपको क्या समझ में आया कोई confusion कोई confusion जी बताईए अभी तक में अभी तक नो confusion होता है आपको सब समझ में आगया नो confusion yes okay अब हम बात करते है raw material storage की कैसा होना चाहिए raw material का इस्टोरेज अभी हमेरे थोड़े दिर पहले बात कर रही थी कि storage की time में में तीन चीज़ों का especially ध्यान दखने क्या है वो तीन चीज़ हिस्टोर कैसे करना कोई भी थूप प्रोड़क को बताएए बताएए इस टोर कैसे करना कोई भी खुट प्रोड़क को इस टाइम पर क्या धियान रखना है इमको दिवाल से किए हां जी वाड़ से कैसा रखना है? डीवाल से चिप kommा की रखना रह रेते मागोता है कैसे रखना है? येस दिवाल दूर रखना है चीक है और क्या करते है करना है को जमीन से उपर रखना है और जो बी temperature है उसको के रखना है पॉराज फेसीरलिटी ऊचिह ताक भूत करोफ कंटमिनेशन ना हो प्रॉपरली मेंतेन इंस रहे हैं क्लीन ऊसके पैस्ट अचिमिलेशन ना हो बतला कोई भी चुहा सनु हो या कोई अंदर ना सके पॉल्ड फैसी निदी कैसी अजिए अगर कोई फेसीरलिटानी तो 5 डिग्र से less temperature पर maintain रहना चाहिए frozen food क्या सा रहेगा frozen food जहां भी आप रखने है उसका जो temperature है वो minus 18 degree centigrade से कम होना चाहिए ठीक है यह minus 18 or less refrigerator का क्या करेंगे less than 5 degree centigrade dry storage जो है वो आपका dry storage जो है वो आपको बहुत जादा high temperature पर नहीं होना चाहिए ठीक है प्रफरेबली 10 to 21 degree centigrade हो यह तो जादा बेटर है away from direction like food में कई सारे foods की requirement होती है raw और ready to eat products को साथ में नहीं रखना है अलग अलग रखना है ठीक है store करते समय हमें raw food को cooked food के उपर नहीं रखना है ठीक है और जितने भी food products है वो हमेशा covered होनी चाहिए जो भी food products आपने रखा हुआ है वो हमेशा label रहे हो प्रॉपरली यह जो दिवाल से दूर रखने वाली बात बोली मेले तो उसमें कम से कम एक से डेड़ फिट का दूरी होनी चाहिए दिवाल से और जमीन से उपर 6 inches के उपर होना चाहिए पैलेट इसमें हम यूशुली यूज कर सकते हैं जो भी पैकिंग मटीरियल है वो भी हमेशा covered होने चाहिए ताकि उसमें cross contamination ना हो और अगर स्टोर में आपका कोई मटीरियल ऐसा तो जो आपने reject कर दिया तो आप उसको separate रखें साथ में ना रखें चाहिए और जो भी कंटेनर से आपके स्टोर में वो भीशा close रखें ओके प्रेफरेबली वेज और नान वेज का जो रेफ्रिजरेटर है वो separate होना चाहिए अब फ्रिज के अंदर हम सबसे पहले क्या रखेंगे फ्रिज के अंदर हम सबसे पहले सबसे नीचे वाले कंट कॉर्ट में रखेंगे रहा हूं के वि एडा 572 वाले हैं अब रखेंगे के अनुर में एडा 43 वे जो kali नॉ ठीटर ना वह बनाने वाले वाले हैं उसके ऊपर हम् target उसके उपर हम्हाँ आस्यों सब्सकी है क्हाना बनाया हुए जो जो बन चुका है उसके उपर हमें रखना चाहिए ready to serve और सबसे उपर ready to eat जैसे कि veg gravy है ना अभी serve करना है हमको और सबसे उपर ready to eat ready to eat कैसा है वो पूरा prepare है अब इसमें microorganisms की जो quantity है वो बहुत restricted है वो भारा सही खाना है इसलों इसको सबसे उपर रखना है temperature requirements क्या क्या होनी चाहिए cold storage जो है आपको बहुत से 5 degree पर होना चाहिए fruits and vegetables को आप less than 10 degree centigrade पर रखिए frozen food products को minus 18 या उससे कम पर रखना चाहिए यह pre preparation क्या होता है pre preparation का मतलब आप खाना बनाने के लिए तयारी करते हो जो जो चावल को दोग के रखना सबजी को काट के रखना final preparation के पहले जो हम काम करते हो उसको प्रीपरेशन तो क्या करना है wash all the raw vegetable fruits thoroughly in potable water final washing जो भी raw vegetables की उसकी वो कैसी होने चाहिए potable water से मिला पीने योगी पानी से होना चाहिए equipments जो भी आप यूज कर रहे होने जैसे की chopping board, knife, peeler, processor वो कैसे होने चाहिए बहुत अच्छे से साफ होने चाहिए ठीक है raw जो खाच्छा है और जो पंगया है वो food को separate रखना है उसके equipment भी separate होने चाहिए वैसे wedge और non-wage अलग-अलग होने चाहिए अलग-अलग रखने चाहिए होईंग क्या होता है होईंग मतलब जैसे की कोई रौ कोई frozen non-wage आया आपके तो non-wage को हम रखनेते हैं फ्रिजर में डीफ्रीजर में माइनस 18 डिगरी पर उसके बाद जब आपको उसको यूज करना है तो क्या करना होगा तो डीफ्रीजर से निकाल के पकाएंगे नहीं हम उसको थोड़ी दे लो टेंपरेचर करेंगे उसका माइनस 18 से उसको 5 डिगरी तक लेके आएंगे उसके बाद उसको पकाएंगे उस प्रसेस को बोलते हैं थोईंग क्या होगा अगर हमने डेरेक कर दिया तो डेरेक करने से उसके जो सेल के स्ट्रक्चर है वो घराब हो सकता है जो आपको माउथ फील आएगा जो टेक्शियर है उसका वो भी चेंज हो जाएगा तो थोईंगे न रेफ्रीचरेटर कैसे करना होगा माइनस 18 से निकाल के आप उसको 5 डिगरी पर रख दो माइक्रोवेव में क्या करना होगा माइक्रोवेव में भी आप गरम कर सकते हो तब तक जब तक आपका जो प्रोड़क्तिव सकानी ठीक है चीकर नाव क्रोस कंटामिनेशन क्र होगा कि कैसे यूज करना है हैंड़ टूअ कैसे होगा तो अब हमने गंड़े हाथ से पूड को टेच कर दिया तो हाथ न तो अब जो प्रोडक्त में चले गए एंड्स टू फूड हो जाएगा खराब एंड एक्विप्मेंट फूड एक्विप्मेंट फूड मिदल आपने जिस कंटेनर में खाना बनाया वो प्रणेनर साफ नहीं था या फिर जिस पून से आप खाना निकाल रहे हो वो खाना स्पून साफ नहीं था तो क्या होगा उससे भी मारा खाना खराब हो जाएगा और कंटामिनेशन हो सकते हैं तो क्रॉस कंटामिनेशन का अवोइड करने के लिए हमें और क्या क्या करना चाहिए रॉफूड पोल्टरी रेडी टूइट सब हमेशा अलग-अलग रखने चाहिए जो भी हैंड्स है वो अच्छे से वाश्ट होना चाहिए जो भी सर्फेसेस हैं जैसे कि चॉपिंग बोर्ड हो गया नाइफ हो गया यह सारी चीज़े और यह फिक कोई एक्विप्मेंट जिसमें हम खाना बना तो यह सब प्रॉपर्ली सानिटाइज भी होनी चाहिए कब खाना चालू करने से पहले और खाना खतम बनाने के बाद चॉपिंग बोर्ड अलग-अलग रखना है आपको ठीक है जैसे कि यह आप पर फोटो में दिया हुआ है लाल चा को आप रख सकते हो रॉमीट के लिए नीला से रख सकते हो फिश के लिए यल्लो आप कुग्ड मेट के लिए रख सकते हो ग्रीन सालेट के लिए वेजटेबल के लिए ब्राउन बेरी प्रोडक्स के लिए वाइट फ्रिज भी सेपरेट होना है चाहिए रॉमीट के लिए पोल्टरी के लिए जो आपका परस्टनल हाईजीन है बहुत जादा इंपोर्टेंट होता है और हमारा बहुत साणा खाना कに बाँदा है ग्री साब्लक माई भाइट परता है जो बैक्टिरिया है वो सबसे ज़्यादा रॉपूध में आता है जैसे कि रॉमीट से आता है है लेकर सकता है नाइवट से आ सकता है चौपिंग मौड से आतो यह सब ही Qशिज़ों को प्रॉप फूड पे ठीक है अगर आपने सेपरेट नि रखा तो क्या होगा माइक्रो अगनिजम जो रॉवी रॉवी डॉवी यूट्वी से अपका क्रोस कोंटामिनेशन हो जाता है separate store होना चाहिए किस-किस का raw vegetable का और non-veget product का store भी आपको साथ में नहीं करना चाहिए cooking cooking में क्या धियान रटना है मैंने आपको एक बताया था danger zone होता है क्या होता है danger zone लिखा था आपने याद है किसी को 5 to 63 degree centigrade को हम बोलते है danger zone ठीक है तो जो harmful contaminants होते हैं तब भी पोस में रहते हैं मतलब हमें ऐसा लगता है कि ये खा के देखा हमने तो ठीक है पर वो ज़रूरी नहीं है उसमें से जो भी harmful contaminants है matter लोड है वो properly खराब प्रॉपरली खतम हो गया इसलिए जो internal cooking temperature है वो properly आना बहुत ज़रूरी है ठीक है तो कोई भी food का जो internal temperature है वो 75 degree centigrade तक आना चाहिए वेज और नॉन्वेज को इसलिए अलग अलग पकाना है ठीक है प्रेश वेजिटेबल जूसे सलाद ये सब क्या होना चाहिए उससी टाइम कटना है काटना है पहले से हमें काट के नहीं रखना चाहिए जैसे कही बार क्या होता है होटल्स में वह बहुत पहले सी सालेट पुरा काट के रखना है पर वह गलत प्राक्टिस है वह नहीं होना चाहिए इनकेस आपका बड़ा डानिंग है और आपको अगर कोई भी ऐसे पैरिशेबल पूट परड़क को काट के पहले सी रखना है तो आप उसको स्टोर करें अच्छे से ग्रो करेंगे 5 से नीचे क्या होगा वह नहीं कर पाएंगे 60 से उपर क्या होगा वह दिस्ट्रॉइ हो जाएंगे जो भी आपका फूड है अगर आपको ह adolescent गरम ही रखना है तो उसका जो गरम रहेगा तो उसका जो temperature रहीं वह 65 sorry होगी से उपर होगा और अगर आपको quality करना मतला थंडा है रखना है तो जो आपका फैरेश से दीग पर नहीं होना चाहिए ठीक है और अगर रूम टेंपरेचर कम 32 से जादा है तो अब नार से जादा नहीं होना चाहिए जब आप कुक करते हैं लिक्विड कोई भी लिक्विड बेस डिशेस को तो क्या होगा हीट के कारण जो भी उसमें बैक्टीरिया रहता है वो मर जाता है तो जब प्रॉपर टेंपरेचर आ जाता है किसी फूट का जब हम खाना बनाते तो सारे बैक्टीरिया मर जाएंगे लेकिन अगर लिक्विड है तो क्या होगा उसकी बॉइलिंग चाले हो गई लेकिन वो प् कुप करा उपर से तो पग गया पर अंदर से कच्छा रह जा सकता है ठीक है इसलिए जब हम मीट को कुछ भी कुप करते हैं तो कलर चींज से सिर्फ हमें नहीं पता चलेगा कि टेंपरेचर आया है यानि इसलिए आपका जो मीट है उसको इंटर्नल टेंपरेचर बहुत जरूरी ध्यान रखना होता है चेक करना होता है और हम चेक किसे करेंगे फूट थर्मामीटर से मिक्स फूड में भी क्या करना है प्रॉपर टेंपरेचर लाना है कब तक जब तक एकदम स्टीमिंग हॉट टेंपरेचर तक उसको गरम करना है ताकि जो हमारा टेंपरेचर है वो इवनली डिस्त्रिब्यूट हो जाए पूरे सर्फेस में जब आपको फूट को लॉंग होल पर लिया उसको बाद आपने उसको फ्रिज में रख दिया अब फ्रीज में निकाल के आप ठंडा तो सब नहीं करेंगे उसको रहीट करना पड़ेगा तो जब आप रहीट करते हो तो जो इंटरनल तेंपरेचर है वो 75 डिग्री तक आज आना चाहिए चिक चिलिंग कैसे कर अधर देना है तो 5 डिग्री पे रख देना है उसको फ्रिज में रख देना है कैसे कैसे आप प्रिंटा कर सकते हैं एक तो पानी में कर सकते हैं ठीक है वाटर बात दे सकते हैं आप उसको आइस बात दे सकते हैं Hot and Cold Holding क्या क्या होती है 5 to 60 degree centigrade पे हमारी Hot and Cold Holding है hot मतलब product ko hot ही रखना है 60 से उपर ही रखना है cold मतलब product ko cold ही रखना है 5 degree से नीचे ही रखना है now food packaging food packaging मतलब क्या होता है packaging क्या काम करती है क्या होता है packaging save packaging basically बहुत important medium है हमारे food को save करने का packaging से क्या होगा है we are packaging contaminated Azerbaijan पचा सकते ऊद्धिकर प्रांस्पोर्ट कर सकते है। कि उसकी शेलफ़ध बाडि और जम कहिर घ्म rose live लेश्व में tip उसको बिपाइजिंग इस्ताव में रहे enabling कर सकते थो तो यह ऑपके बात को हम संद हिंगी कृष्टirens तो पैकेजिंग से क्या करते हैं हम लेबल डिसाइड प्रॉपर लेबल दे सकते हैं पैकेजिंग के उपर हमारे कूट प्रोड़क का हम हमारा स्पैसिफिकेशन बता सकते हैं हमारे कूट के बारे में जनता को बता सकते हैं फोड़ेट प्लास्टिक ही उसकेला चाहिए, जब वह मटीरियल आप सिलेक्ट करते हैं, तो वह furnace में और को चाहि है, उसमें इस थे avons AGD, उसके बेस पर ही होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने जो packing material यूज कर लिया वो out of then we have food distribution services मतलब क्या distribution मतलब एक जगह से दूसरी जगह तक जाना जैसे कई बार क्या होता है एक जगह canteen में खाना बन गया आंगन वाड़ी इसमें खाना बन गया फिर वहाँ से बहुत सारी अलग-अलग जगह पर जाके food distribute होता है उस टाइम पर हमें क्या करना चाहिए जब भी food transfer हो रहा है transportation के दौरा जो food है उसको safe रखना चाहिए किसी भी तरह का contamination उस food में नहीं होना चाहिए food handling जो है वो बहुत ही minimum होनी चाहिए ऐसा हमें ensure करना है कि जिस container में या जिस utensils में खाना दे रहे हैं वो भी safe हो और safe रहे sanitize रहे जिस गाड़ी से आप खाना ट्रांसफर कर रहे हैं वो गाड़ी भी बहुत साफ होना चाहिए आपकी responsibility है वो check करने की आपको वो ensure करना है कि वो जो गाड़ी है वो safe है hot serving के दौरान cold serving के दौरान आपका जो food product है वो close रहना चाहिए ऐसा नहीं हमने open छोड़ दिया open छोड़ेंगे तो क्या होगा कोई भी न कोई हजार आ सकता है उसमें ठीक है इसलिए हाईजीन टेकनिक के दौरान हमें क्या के ध्यान रखना है हाईजीन टेकनिक के दौरान हमें ध्यान रखना है कि जब भी हम कोई food search कर रहे है तो उस तेंपे हमारा हाथ उस food में touch नहीं होना चाहिए जब आपको इग्लास पकड़े तो ग्लास को कभी भी अंदर से नहीं पकड़ना है बाहर से पकड़ना चाहिए जो भी आपका कप्स है कोई भी चीज़ उसको कभी भी जहां पर food contact surface है वहां से touch ना करें दूसरी तरफ से touch हो similarly spoons, spoons को upside down रखें आइस, आइस को सर्फ करते समय भी हमारा हाथ आइस पर touch नहीं होना चाहिए distribution system में क्या होगा जैसे कि कई बार central kitchen में खाना बन गया उसके बाद बहुत सारे location पे वो distribute होता है उस case में हमें क्या करना होगा food grade packaging material ही use करना चाहिए आप steel के containers करें hot pot यूज करें पर जो भी आप यूज करें food grade यूज करें अगर clean ना हो तो cross contamination होगा right इसलिए properly clean होना चाहिए जो भी container आप यूज कर रहे हो during transportation हमें ध्यान रखना है कि कहीं वो जो product है वो spillage ना हो गिरे ना कहीं पर भी और अगर गिर जाएगा तो क्या होगा बहुत जादा bacterial logical load हो सकता है ठीक है और क्या ध्यान रखना होता है right तो और transportation में क्या क्या ध्यान रखना होगा इसके अलावा हमें transportation में ध्यान रखना होगा कि जो भी facility है जहाँ पर food जा रहा है तो वहाँ पर भी serving से पहले एक बार उसको reheat हो जाना चाहिए अगर reheat होगा तो क्या हो जाएगा उसमें जो भी transportation के दौरान अगर आपका product में कुछ contamination के chances आए होगे तो वो भी ठीक हो जाएगा अगर danger zone में मतलब 5 degree से लेके 60 degree के बीच में अगर आपका food तीन घंटे से जादा रखा हुआ है तो आपको उसको straight away discard कर देना है उसको use नहीं करना है ठीक है ambient temperature पे अगर use है तो रखा हुआ है तो क्या क्या करना है और क्या क्या नहीं करना है proper timely preparation होनी चाहिए food की ताकि जब आपने बनाया उसमें तीन घंटे के अंदर वो serve हो जाए लोग उसको बच्चे उसको खा ले ठीक है और जो भी hot cold ring है अगर hot holding है या cold holding है तो इसको आपको temperatures पे maintain रखना है जब तक वो food खा रहे है मतलब जब तक वो food consume नहीं हो जाता अगर non insulated carriers है तो उसमें हमें avoid करना चाहिए insulated prefer करना चाहिए transportation के दौरान clean carrier होना चाहिए जिस vehicle में हम रख रहे है वो भी properly clean होना चाहिए bare hands से without hand washing without gloves spools हमें food को touch नहीं करना चाहिए especially ready to eat food को cold food जो बच गया बहुत देर तक transportation में तो उसमें bacterial growth हो सकती है तो उसको भी हमें face fake देना चाहिए use भी करना चाहिए cross contamination से बचाने के लिए raw food को ready to eat food को अलग-अलग रखना है आपको color coding आप कर सकते हो containers की ताकि दोनों food अलग-अलग रहें clean or sanitizer sanitize containers को ही use करना चाहिए आपको reheat कर लें food को 74 degree centigrade तक कब जब आपने food बना लिया अब आपको उसको serve करना है उसके पहले आप उसको reheat कर सकते है और अगर आपको तीन गंदे से पहली consume कर लेना है तो आप 63 degree maintain रखे temperature और आप उसको consume कर सकते है food thermometer हमें essentially use करना है ठीक है ताकि हमें पता चल सके food का right temperature क्या है NABL lab से आपको food का regular test करवाना है water का और food का दोनों का water कर सेंप्लिंग और टेस्टिंग करवाना है आपको IS10500 पर चिकेट और ऐसा food तो कि डेंजर जोन में रखा हुआ है चार गंट इसे जादा उसको खटा देना है उसको फेक देना है उसको यूज नहीं करना है परस्टनल हाइजीन जो खाना बना रहा है जो खाना कर रहा है उसकी बहुत सही होनी चाहिए मतलब बहुत अच्छी होनी चाहिए साफ होना चाहिए ताइम और टेंप्रेचर क्या जरूरी है क्योंकि ताइम और टेंप्रेचर ही सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है हमारे फूट को सेफ रखने के लिए इसलिए बहुत ज़्यादा एडवांस में कुकिंग नहीं करना है ठीक है लाजर पॉशन को स्मॉल पॉशन में करके आप उसको ठंडा कर ले आपके आपका वो टेंपरेचर मेंटेंड रहे ज्यादा मतलब देंजर जोर में ज्यादा तीन घंडे से जादा तक के लिए आपको फूट को नहीं छोड़ना है और 63 से अगर कम हो जाता है तेंपरेचर तो आप उसको री हीट कर सकते हैं ठीक है 74 डिगरी पे 15 सेकंड के लिए लेकिन बस एक पार सर्विंग करते टाइम जो प्रोड़क्ट है उसका टेंपरेचर 63 डिगरी से जादा ही होना चाहिए वेस्ट डिस्पोजल में हमें क्या करना है वेस्ट डिस्पोजल के दौरान हमें ध्यान रखना है कि जो वेस्ट आप जिसमें रख रहे हो वो डस्ट भीन हमेशा कवर्ड रहे है और रेगुलर्ली वो क्लीन होता जाए ठीक है प्रेफरेबली आपका जो डश्ट भीन है वो डेली वॉष होना चाहिए डिसिंफेक्ट होना चाहिए और जो वेस्ट डिस्पोजल एडिया है वो प्रोसेसिंग एडिया से दूर हो पास में नहीं होना चाहिए अलग अलग कलर के आप डस्ट बीन्स यूज कर सकते हो जैसे एम्टी बॉटल्स के लिए अलग बायोडिग्रेडेबल के लिए अलग टीक है वेट के लिए अलग सो इस तरह कि अगर आप अलग अलग यूज करोगे तो क्या होगा कि आपका बेस्ट मैनेश्मेंट बहुत अच्छ है और तो नौव फिल डिस्केस अबाऊ पर्सनल हाइजीन में क्या क्या चीज़ें हैं जो हम इसकी बात करते हैं तो परस्टनल हाईजीन में हम देखते हैं कि जो जो भी food handlers है जो food production में हैं जो kitchen में काम कर रहे हैं उनलों को क्या क्या चीजों का ध्यान रखना है तो जितने भी food handlers हैं सबको suitable clean protective clothing पहनना हमेशा जरूरी है proper head covering होना चाहिए face mask लगा होना चाहिए ताकि आप direct bare hand से कोई भी food को हाथ ना लगाओ जो भी food handlers है उन सबका medical check-up जरूरी है कम से कम साल में एक बार सबका medical check-up होना चाहिए जो भी food handlers है जब भी हम food preparation area में जाते हैं उसके पहले हमें hand wash कर लेना चाहिए वह hand wash करना बहुत जरूरी है जो भी आप food को touch करने वाले है उसके पहले हम हाथ को अच्छे से साबुन से disinfect कर ले sanitizer से और properly dry करके ही किसी भी food product को हमें touch करना चाहिए कार्य छेत्र में जाने के बाद है कार्म चालू करने से पहले करना है और कोई भी raw food को अगर हमें handle करना है उस time पे भी हमें use करना है ताकि जो भी contamination है वो हमारे हाथ का जो contamination है वो direct food में ना चले जाए अगर कोई worker है जो smoking कर रहा है spitting करता है तंबाकू, beauty, cigarette कुछ भी अगर करना है आपको पीना है तो हमें ध्यान रखना होगा कि जब भी हम खाना खाते उस time हमें यह सब नहीं करना है हमारा फूड ऑल जब हमारा खाना बनाना है तब यहसी तो मस penalty ם हमें कर अन्य पहले हमारे हाथ金 होने चाहि Xiang साफ होने चाहिए मने मुं में कुछनी भाने चाहिए राइट आपको Apex Birds up Presumichão एयर से बाहर जाए आने से पहले औरिया में एंटर करने से पहले वापस इसे hand wash करिये mouth wash करिये फिर आपाइए लाइक तो food preparation के तोरान यह सब नहीं होना चाहिए हमारे नाकून जो हमेशा कटे हुए और छोटे होने चाहिए जो hairs है बाल वह हमेशा pack होना चाहिए ऐसा नहीं होना चाहिए हमने cap तो लगा लिया लेकिन hairs बाहर है ठीक है वो नहीं होना करना फेस को टच करना कोई सी भी skin को टच करना कोई भी body part इस क्रैशिंग करना है यह सब नहीं करना है हमें खाना बनाते समय इन केस आपको टच करना हुआ ठीक है मान लिजा आपको hair cap को ठीक करना आप तेच कर रहा है उसके बाद आपस से hand wash करिये soap and water से उसके बाद आप पूड़ पूड़क को टाज करसकते हैं प्रेफरेबली जो बाहर के स्ट्रीट शूज होते हैं वो हमें फूड प्रप्रपेशन एरिया में नहीं लाना चाहिए बाहर के शूज अलग किचन की शूज अलग कही बार यह देखा गए कि झो कार्ट पे लोग खाना बेशते हैं नहीं से माली जे कार्ट है आपने कार्ट लगाया है अब कार्ट में आप डूट प्रिपेर भी कर रहेprod उसको सर्फ भी कर रहे उसको करेंसी भी हैंडल कर रहे है वो नहीं होना चाहिए, वो प्रफरेबरी हमको avoid करना है, क्यों avoid करना है, क्यों avoid करना है, क्योंकि जो currency होती है, मतलब कोई note हो गया, सिक्के हो गया, यह जो note और सिक्के होते हैं, बहुत सारी लोगों के हाथ में जाते हैं, तो क्या होते हैं, सब के हाथ का microorganisms उसमें लगा है, और वो जो currency हो, उसमें दुनिया भर के शूश में जिवान हुए, सब में micro-organisms, bacteria लगा हुआ है, आपने food को touch किया, फिर अगर उसी हाथ से currency को touch किया, और वापस उसी हाथ से food को touch कर दिया, तो क्या होगा? जो हाथ में लग गया था, micro-organisms, वो कहाँ लग जाएगा? आपकी food में लग जाएगा, इसलिए हमें हमेशा avoid करना जीए, हर चीज, मतलब कहीं भी touch करना, इदर उदर touch करना, सब जगा avoid करना, food preparation के दौरान, इस तरह से आप posters लगा सकते हैं, पोस्टर लगाएंगे तो क्या आपका जो भी product है, वो safe रहेगा, अच्छा, एक और हमारे पास advantage है, अगर हम कुछ visual effects डालते हैं, तो क्या होते हैं कि? अच्छा, बताइए, आप लोग कोई भी चीज पढ़ते हो तो जल्दी समझ में आती है, या फिर आप कोई भी चीज देखते हो तो जल्दी समझ में आ अन्मूट करके बताइए, बताइए, आप कोई movie देखते हो, कोई picture देखते हो तो ज्यादा अच्छे से समझ में आता है, कोई book पढ़ते हो तो ज्यादा अच्छे से समझ में आता है, या प्लीज unmute yourself and say, अन्मूट नहीं कर पा रहे हैं कि आप लोग अपने आपको, सम्रिद शर्मा, आप अपने आपको unmute करिये, बताइए, ओके, all right, so in general, as a psychological, हम कोई भी चीज देखते हैं, तो हमें ज्यादा अच्छे से समझ में आते है, picture, like pictorial views है, अगर आपने इस तरह का poster लगा दिया, तो क्या होगा, हो सकता है, आपके कुछ ऐसे workers हैं, जो पढ़ना लिखना जानते हैं, तो वो पढ़ नहीं पाते हैं, अगर वो नहीं भी पढ़ पाएंगे, तो उनको सही का निशान और गलत का निशान समझ में आ सकता है, तो वो आप कर सकते हैं, कि जो भी हमारा poster से आपने लगा दिया, तो उसे वो भी समझ जाएगा कि मुझे बालों को आउटर पॉकेट नहीं होनी चाहिए, हात में कुछ जोल्री नहीं होनी चाहिए, फिंगर रिंग्स नहीं होनी चाहिए, इरिंग्स नहीं होनी चाहिए, नेकलेस नहीं होना चाहिए, ठीक है, स्लीव कैसी होनी चाहिए, चोट हमेशा बंध होनी चाहिए, कोई कोई ओपन घ procedure हाथ wash कैसे करना है किती देर तक hand wash करना चाहिए कोविड में हम कोविड में हमें सब को पता चल गया कि minimum 20 सेकंड तक हमी hand wash करना चाहिए now जब अब यह hand wash करते हैं तो हमारा प्रोसीजर क्या-क्या होना चाहिए वह देखते हैं सबसे पहले जो भी हमारा liquid soap है, उसको आपको हाथ में लेना है, हाथ को सामने से, आपको सामने से इसको rub करना है, between the fingers, right, fingers के बीच में, आगे से, फिर पीछे से, all right, अब आपके जो thumb है, अगूठा है, अगूठे के हाँ पर भी mail जाता है कई बार, तो इसको आपको clean करना है, नाखून के बीच में से, so rub कर सकते हैं, आप fingers को ऐसे rub करेंगे, उसके बाद आपके wrist, यह जो हमारी कलाई होती ही, घड़ी जाँ पहने, इसको clean करना है, और इसके बाद आपको hand wash करना है, पानी से proper rinsing करना है, अच्छा, कब-कब हमें हाथ दोना चाहिए, यह भी बहुत interesting है, खाना बनाने स्टार्ट करने से पहले तो उमिद हो नहीं है, इसके अलावा, इसके अलावा भी ध्यान रखना है, कि जब भी हम ट्वालेट जाएं, तो उसके बाद आके hand wash करना है, अगर आपने कोई raw meat यूज किया है, raw poultry यूज किया है, non-wage यूज किया है, तो उसके के बाद आपको वेज आइटम को यूज करने से पहले hand wash करना चाहिए, पूड और बेवरेच्स सर्व करने के बाद आपको hand wash करना है, कोई भी समान को clean करने के बाद, डिश वाश करना है, बढ़तें दो उसके बाद hand wash करना है, गलवस उतारने के बाद, स्मोकी या कोई भी च्विंगम खाई आपने, या कुछ भी ऐसा खाया, उसके बाद आपको hand wash करना है, आपने कोई भी face पर touch किया, hairs पर touch किया, किसी भी body part को touch किया, तो आपको hand wash करना है, टिशू papers आपने यूज करें उसके बाद, sneezing, coughing के बाद आपको यूज करना है, चीक आगई खासने के ब क्या होगा, जो भी लोग है, उनको बेटर संदेश जाएगा, कि मुझे smoking नहीं करनी है, मुझे spitting नहीं करनी है, कोई posture हम देखते रहेंगे तो हमें चाद अच्छे से, याद रहती हैं सारी चीज़, देखें, एक में से पाँच लोग, अपने हाथ नहीं धोते हैं, जो लो सोप का योज़ करते हैं, यह जो डेटा है, यह ओवरॉल, ओवरॉल डेटा है, एक जगह, एक रीजन का नहीं है, इसलिए गलत हाथों से, मतलब डिर्टी हैंड के कारण, हमें बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, इसलिए हैंड वाशिंग बहुत जादा ही इंपोर्टें आस्पेक्ट है, सो आपको ना सिर्फ खाने से पहले, बलकि खाना बनाने से पहले भी उतना ही केरफुल ध्यान रखना है, जितना कि हम अपने खाने के लिए ध्यान रखते हैं, ठीक है, इस तरह से आप और को स्ट्रस लगा सकते हैं, ओके, पार फिफ्ट इस पेस्ट कंट् हमारे कई बार प्रोडक्ट जो है, वो खराब हो जाता है, और ना सिर्फ खराब हो जाता है, अगर उसको हमने गल्टी से भी कंज्यूम कर लिया तो उसके कारण हम बहुत बिमार पढ़ सकते हैं, मेजर पेस्ट में क्या क्या आता है, इंसेक्ट, रोडेंट, बर्ड ठीक है ना, इस सब चीजे आती हैं, पेस्ट कंट्रोल कैसे करना चाहिए, हमें सबसे ज़्यादा इस बात पे धियान रखना है, कि जहां से पेस्ट एंटर हो रहा है, अंदर आ रहा है, हम उस चीज को स्टॉप करें, उस चीज पे हमें धियान रखना है, ओके, वो कैसे धि इंसेक्ट का इंसेक्ट प्रूफ सिस्टम करें, जैसे कि खिरकेओं पे आपकी जाली लगी होई होनी चाहिए, जितने भी डोर से जो उपन है, उस बोग फ्लोओ होनी चाहिए, नहीं तो जाली का गड़िट लगा दे या तो प्लास्चिक स्रिप्च लगा दे या एर कृट तो जो जो भी अंदर आने की जगह है आप उन सब को हटा दे इंफेस्टेशन जैसे हुआ आप उसको तुरन ट्रीट करें उसको बढ़ने का मौका ना दे और जहां जहां पर भी आपने पानी या कोई खाने का समाई ओपन रखा है तो उसको क्लोज कर दे मतलब खाने को ढख के रखें ऐसा ना हो कि जो आपका चुहा या कोई भी इंसेक्ट अंदर आया तो उसको खाना इजीली अवलेबल हो ठीक हो इजीली अवलेबल नहीं होना चाहिए पिफो मतलब जो चीज पहले आई वो चीज पहले जानी चाहिए ओके अगर ऐ पूड मेटीरियल खराब होगा साथ में उससे जुड़ा हुआ जो अच्छा समाने वो भी खराब हो सकते हैं तो यह हमको ध्यान रखना है जो भी आपका गारबेज है मतलब जो भी कच्रा है उसको हमेशा कवर करके रखें चितने डस्ट भी ने वह हमेशा कवर होने जो भी पैस्ट आता है तो ग्लास से ग्लास कोई अगर तूटा हुआ हो खिड़की का एक्जॉस्ट से आ सकता है शटर और दीचे का जो फ्लोर है उसके बीच में गैप सरह जाती है स्पेस या ब्लाइं से आ सकते हैं तो इन सब को हमें कवर करके रखें तो हमाई जो नीची है 4D मैथड ठीक है 4D मैथड में क्या रहेगा सब से पहले लिना एंधृ हमने बात करी जहां जहां से भी पैस अंदर आ रहा है उसको आप रोको उसके अंदर आने के सोर्स को रोको ठीक हैrios के बाद ढिनाय फूद का मतलब क्या जिनाय फूद का मतलब क्या जिनायarin आपका जो सदमान गिर गया, जो खाना ढूल गया है, उसको साफ कर लीजिए, फिर डिनाय शेल्टर, छुपने के लिए मत दीजिए, मतलब जो भी हमारी बोरिया है, जैसे आपका रौ फूड है, गेहू की बोरिय है, चावल का बोरा है, शक्कर की बोरिय है, इन सब को कहां र कीड़े आके रह सकते हैं, होते हैं न कई बार, जगर आपने बोरिया रग दी तो उसके अंदर चोटे-चोटे से कीड़े आ जाते हैं नीचे, तो अगर आप पैलेट्स पर रखेंगे तो वह सब नहीं होगा, और तब भी अगर अगर आगया कोई पैस, तो हमें हमें फोकस करना होगा, डिस्ट्रक्शन पर, ये जो स्टोर दिख रहा है आपको, इसे स्टोर में क्या करना होता है, कि आपको प्रॉपर राव माटीरियल्स रखने हैं, बोरियों को प्रॉपर पैलेट पर रखना है, एक यो पर एक जमा के रखना है, अच्छे से रखना है, पैस्ट क रेड्स आते हैं वहांपर, do you find reds over there? तो चूहे का पिंजरा उसकर सकते हैं. ग्लूब बोड शुझ जुसकरते हैं कही बार हम इंसेक्ट्स को पकड़ने के लिए. चिक है, जितने भी आपके पाइपस हैं, उनसे अब कवर करके रखें. क्यों कि कई बार क्या होते हैं जो pipes है pipe के अंदर कोई भी insect जाके बैठ इसके लावा आपको क्या-क्या करना होते हैं इसके लावा आप insectocutors के लिए lights यूज कर सकते हैं insect killers, fly catcher ठीक है यह UV lights रहते हैं यह कई बार आप use कर सकते हो कितने भी ड्रेन से आप उसको कवर करके रखिए आल राइट सो थैंक यू सो मच इट वस आल अबाउट तोड़ी सेशन आज के सेशन से आपको क्या समझ में आया हाजी आज का सेशन जो था उसमें यह आज का सेशन यह आज समापत होता है अच्छा करूंगे कि आप आपने जो जो चीज़े आज हमने बताई हैं उसको आपने नोट कर रहा होगा आपने वो लिखा होगा so that जब भी हमारा आगे का implementation हो तब आपको सारी चीज़ों को implement करें और उसको use कर पाए आप लोग का कोई question है तो आप पूछ सकते हैं आपके प्रश्णों का स्वागत है किसी का कोई question है कोई कुछ पूछना चाहता है okay so thank you so much for attending the session that's all about today's FOSTECH training आज हमने basic food safety trainings के उपर बात करिये catering sector के लिए so now अब इस महीने के end में we will visit your analysis होगा और एक awareness session होगा okay so आपका कोई question है कुछ पूछ रहा है तो आप पूछ सकते हैं अभी नी तो बात में भी आपके अभी भी हम लोग को call करके पूछ सकते हैं thank you so much thank you for attending the session okay sir so shall we end the session मैं एक जाम के एक link भेज रहा हूँ and then that I will directly send on the whatsapp आप लोग का एक exam रहेगा उसका एक link भेज रहे हैं तो आप whatsapp पे उसको भर दीजे प्लीज मैं इमबोचा सर को भीज रहा हूँ okay इमबोचा जी we will send one examination link to you kindly get it filled by all the participants कर दो आप जीजे कर दोेजे कर दोद्ट झाल आप और पंग स्ग्ड़बब, आप जीजे 6